और नई लाइव ट्रेडिंग के वीडियो पे स्वागत करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बैंक निफ्टी आज गैप अप ओपन होता है। गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट में प्राइस अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने की कोशिश करता है, बट प्राइस सस्टेन नहीं होता है और फिर एक डाउन साइड के मोमेंटम कंटिन्यू करता है। तो एसएल हंटिंग के द्वारा जो प्रीवियस डे का जो एसएल बचा हुआ था बायर और सेलर का, तो कहीं ना कहीं मार्केट इसको हिट करने ही ये नीचे आया था। और फाइनली इन देखेंगे तो इनका स्टॉप लॉस हिट कर कर करके मार्केट फिर यहाँ से एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू किया और अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू करने के बाद मार्केट यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फेस बना रहा था। और कंसोलिडेशन फेस के बाद जब इसका ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे आप देखेंगे तो एक फ्लैग पैटर्न से यहाँ भी कहीं कहीं ना बैंक निफ्टी क्रिएट करते हुए अपसाइड के मोमेंटम कंटिन्यू कर रहा है। वन मिनट पे यहाँ पे देखेंगे तो एक फ्लैग पैटर्न्स क्रिएट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं जैसे ही इस फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, मेरी एंट्री इस कैंडल के अप्रोक्स यहाँ पे होता है। मैं ऑल वन लॉट के साथ बैंक निफ्टी के तैंतालीस हज़ार तीन सौ की कॉल में मैं इंटर हो चुका हूँ और यहाँ पे अभी मैं उसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आपको दिखाना चाहूँगा कि इसमें कितना मुझे प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है। मैं एवरी डे की तरह कोटक न्यू प्लेटफॉर्म में ट्रेड करता हूँ क्योंकि इसमें ब्रोकरेज बिल्कुल फ्री लगते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेरी जो बाइंग है दो सौ नब्बे रुपया पे बाइंग है और एक लॉट के साथ ही मैं ट्रेड कर रहा हूँ जिसमें अभी हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है। It means अभी टोटली जो मार्केट है वो कॉस्ट टू कॉस्ट ही है और इसमें मुझे स्टॉप लॉस मैंने ट्वेंटी थ्री पॉइंट्स का स्टॉप लॉस भी लिया है क्योंकि थोड़ा सा ये मार्केट में मैंने बाइंग मोमेंटम जो था उसको कहीं ना कहीं मैं मिस किया हूँ। मिस मीन्स कि मैं यहाँ इस रेंज पे ही बाई करने वाला था, लेकिन मैं बाई नहीं कर पाया, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस जनरेट नहीं हो पाया था, लेकिन मैं बाई ऑर्डर प्लेस कर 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 फिर उसको कैंसिल कर दिया और यहाँ से एक अपसाइड के रैली मोमेंटम मिस हो गया। तो अब देखते हैं कि यहाँ से मेरा अप्रोक्स यहाँ पे देखेंगे तो 23 पॉइंट का स्टॉप लॉस है और मैं टारगेट 30 पॉइंट 35 पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट लेने की कोशिश करूँगा। अब देखते हैं कि मार्केट देता है या यहाँ से घूम कर करके मेरी स्टॉप लॉस को हिट करता है। मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि अभी भी देखेंगे तो हमारा जो पोजीशन है अभी अप्रोक्स कॉस्ट टू कॉस्ट ही है, लेकिन देखते हैं क्या होता है इसमें। देखेंगे तो सेवेंटी रुपीज़ का अप्रोक्स यहाँ पर प्रॉफिट चल रहा है। जो भी होगा मैं मार्केट में आपको अप टू डेट करूँगा। ये मेरा आज का ट्रेड है कॉल साइड। यहाँ से एक अप साइड के मोमेंटम होने की संभावना है। चार सौ इक्यानवे तक प्राइस जाएगा। अगर चार सौ इक्यानवे तक प्राइस जाएगा तो हम लोग यहाँ पाँच छः सौ रुपये का प्रॉफिट में इनरोल हो जाएंगे। और वेट करते हैं, जो भी होगा मैं आपको फिर अप टू डेट करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इसकी जो मैंने ट्रेड लिया था उस ट्रेड से कहीं ना कहीं मैं यहाँ पे अब एग्जिट हो चुका हूँ। एग्जिट इसलिए हो गया क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रीजन इसके बिहाइंड के ट्रेड क्या था कि मार्केट का मोमेंटम अपसाइड ऊपर की ओर हो रहा था। ऊपर होने के बाद जैसे 40 पॉइंट बैंक निफ्टी में अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, लेकिन ऑप्शंस के प्रीमियम में मात्र पाँच पॉइंट का बढ़ा दिखा रहा था। और जब मार्केट 10-15 पॉइंट गिर रहा था तो इसमें 10 पॉइंट का गिरावट आ जा रहा था। तो it means अप साइड मार्केट बढ़ रहा था लेकिन प्रीमियम नहीं बढ़ रहे थे और नीचे गिर रहा था तो बहुत तेज़ी से प्रीमियम घट रहे थे। तो मैंने क्या किया कि इसको कॉस्ट टू कॉस्ट ही बैंक निफ्टी को निकाल दिया और निकालने के बाद फिर एक ऊपर मैं आपको यहाँ पे चार्ट दिखाऊँ तो ऊपर एक एम पैटर्न का फॉर्मेशन क्रिएट कर रहा था बैंक निफ्टी। तो मैंने उसके बैंक निफ्टी के जैसे ही यहाँ पे देखेंगे तो एक एम पैटर्न्स का फॉर्मेशन क्रिएट करने लगा, इसलिए मैं उस ट्रेड से भी निकल गया। और इस ट्रेड के अप्रॉक्स मैंने यहाँ पे कहीं ना कहीं एक पुट की पोजीशन बनाया, पुट की पोजीशन बनाया, फिर यहाँ से एक मार्केट फिर एक अपसाइड की मोमेंटम कंटिन्यू करने लगा, जो कि मैं यहाँ से फिर पुट का भी पोजीशन से मैं एग्जिट हो गया। क्यों? क्योंकि देखेंगे तो मार्केट में मोमेंटम उतना खास कहीं पे हो नहीं रहा है, इसलिए मैंने आ, पुट में देखेंगे तो दो सौ बाईस रुपये का यहाँ पे स्टॉप लॉस ले लेकर करके लॉस लेकर करके इससे भी निकल गया हूँ। और मैं वेट कर रहा हूँ अब फाइनल कहीं पे सेटअप के लिए। अगर फाइनल सेटअप मिलता है तो मैं एंट्री करूँगा, नहीं तो मैं अब मार्केट को सिर्फ वॉच करने वाला हूँ, क्योंकि मोमेंटम अप साइड जाकर कर करके फिर डाउन साइड आ रहा है, जिसमें ऑप्शंस के प्रीमियम बहुत तेज़ी से डीके हो रहे हैं, तो कोई खास मोमेंटम नहीं मिल रहा है। ऑप्शन बायर को चाहिए स्पीड वाले मोमेंटम, जो कि अभी बैंक निफ्टी में देखने के लिए नहीं मिल रहा है। सेकेंड हाफ के बाद देखते हैं कुछ ऐसा मोमेंटम होगा तो फिर हम लोग उसमें ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। तो फाइनली क्या यहाँ पे देखेंगे कि मैंने चार सौ सोलह रुपया को आज लॉस बुक किया है। हालांकि मैंने दो ट्रेड लिया और दोनों ट्रेड में यहाँ पे देखेंगे कि दस पॉइंट्स के मिनिमम दस पॉइंट के अप्रॉक्स स्टॉप लॉस थे, दोनों में हिट हो चुके हैं। तो अगर देखेंगे तो मोटा मोटी आज मैंने अठारह पॉइंट का स्टॉप लॉस लेकर के आज ट्रेडिंग को बंद कर दिया। दो ट्रेड लिया, दोनों मेरे सेटअप के अगेंस्ट हो गए। अगेंस्ट मीन्स ये लॉस रिकवर थे, सारे में प्रॉफिट थे। मैंने री ट्रेड लिया है। अगर मैं ऑर्डर हिस्ट्री दिखाऊं तो यहाँ पे देखेंगे कि मैंने इसमें री री एंट्री लिया है और सारे में लॉस रिकवर थे, लेकिन मेरे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे चला नहीं। It means कि मैं दस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेकर करके चलता हूँ और टारगेट जो होता है मेरा थर्टी पॉइंट प्लस टारगेट होता है एवरी ट्रेड में। दस पॉइंट का स्टॉप लॉस और थर्टी पॉइंट, मैं वन इस टू थ्री का रिस्क रिवार्ड लेकर करके हर ट्रेड में चलता हूँ वन लॉट के साथ, जो कि मेरा फुलफिल नहीं हुआ। फिर अगेंस्ट में मेरे मार्केट आकर करके मार्केट ने स्टॉप लॉस सीट कर दिया। तो फाइनली देखिए, जब आपके सेटअप के अकॉर्डिंग मार्केट नहीं चले, सब दिन आप मार्केट में नहीं कमा सकते हैं। मैं प्रीवियस वीक पूरा वो ग्रीन में रहा, मंडे भी ग्रीन में रहा, ट्यूसडे को चार सौ सोलह रुपये का स्टॉप लॉस गया। It's okay, कल रिकवर हो जाएगा। लेकिन अगर आप ओवर ट्रेडिंग करेंगे तो सबसे पहले आपका माइंडसेट भी जाएगा, कल ट्रेड करेंगे तो आप रिकवर के लिए ट्रेड करेंगे, जो कि आपको भी कल भी लॉस करा देगा। तो मैंने हंसी खुशी चार सौ सोलह रुपया दे दिया। चार पाँच दिन के बाद अगर एक दिन लॉस भी होता है तो ये लाजमी है, आपको लॉस भी लेना है। मैंने लॉस को एक्सेप्ट किया और चार सौ सोलह रुपया के साथ आज की ट्रेडिंग टर्मिनल को क्लोज किया। मिलेंगे फिर कल ट्रेड करेंगे एक नए सेटअप के साथ, क्योंकि मैंने मल्टीपल ट्रेड लिए जिसमें मेरे अकॉर्डिंग मार्केट काम नहीं किया, जिसमें मुझे स्टॉप लॉस हुए, तो इट्स ओके, मैंने उस स्टॉप स्टॉप लॉस को एक्सेप्ट किए, क्योंकि मार्केट आपके हर दिन आपके अकॉर्डिंग नहीं चलता है। तो जो लास्ट मैंने ट्रेड लिया था इस अप्रोक्स रेंज के आसपास लिया था, यहाँ पे देखेंगे मार्केट ने एक यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न्स बनाया था और मार्केट इस रेंज पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो मार्केट कहीं ना कहीं आज इस रेंज को ब्रेकआउट किया था, जहाँ पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट ले रहा था। तो मैं समझा कि आज मार्केट में ये इम्पोर्टेंट लेवल है जहाँ पे लोगों को स्टॉप लॉस हिट किया है। हिट करने के बाद मैंने बाई किया, बाई करने के बाद इसमें और तीन चार सौ रुपये का प्रॉफिट भी दिखा रहा था, लेकिन मेरी वन इस टू थ्री के रिगार्डिंग ये सेट नहीं हुआ। फिर मार्केट यहाँ से रिवर्स आ गया, मैंने अपने स्टॉप लॉस को दे दिया। फिर नेक्स्ट डे ट्रेड करेंगे नए सेट, नए माइंड सेट के साथ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।